जय हिंद। दोस्तों, आज हम हिंदी साहित्य की बात करेंगे और यूजीसी नेट की फ़र्स्ट पेपर की बात करेंगे और बीएससी विप्लव स्टडी सेंटर की सफलता की बात करेंगे। आज सफलता की वो कहानी है जो विप्लव स्टडी सेंटर नेशनल ही नहीं, इंटरनेशनल बन चुका है। आज यहाँ जापान से, संयुक्त अरब अमीरात से, कनाडा से, यूएसए से भी छात्र पढ़ रहे हैं, जो हिंदी के इच्छुक छात्र हैं, जो किसी न किसी कारण से रिसर्च के लिए विदेश चले गए हैं, वो छात्र भी विप्लव स्टडी सेंटर से जुड़े हुए हैं और क्लास ले रहे हैं। यही नहीं, पूरे भारत के जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है, हर हर यूनिवर्सिटीज में यहाँ के छात्र पढ़ रहे हैं। यही सफलता की निशानी है। आज मैं उन सारे छात्रों को याद करना चाहूँगा जिस मंजिल की शुरुआत 2014-15 में हुई थी, आज वो सफलता के शिखर पर पहुँच रहे हैं। और आज यहाँ से पढ़े हुए उन छा, सारे छात्र और छात्राओं को याद करना चाहूँगा जो आज कहीं ना कहीं सफल है। कोई असिस्टेंट प्रोफेसर है, कोई पीजीटी सिलेक्टेड है, कोई टीजीटी सिलेक्टेड है सिलेक्टेड है और जीवन के हर फ़ील्ड में सफल है। दोस्तों, सफलता एक दिन में नहीं मिलती या सफलता का कोई शॉर्टकट ट्रिक नहीं होता है। उनके लिए हार्ड वर्क की ज़रूरत होती है, कठिन मेहनत की ज़रूरत होती है और ये कठिन मेहनत सिर्फ़ टीचर पर निर्भर नहीं करता है, वो छात्र पर भी निर्भर करता है कि वो छात्र कितना डेडिकेशन के साथ काम कर रहे हैं। लगातार मेहनत का ही फल है कि व्हाइट बोर्ड से डिजिटल बोर्ड, प्रोफेशनल कैमरा तक ये कोचिंग पहुँच पाया है और नेशनल ही नहीं इंटरनेशनल मुकाम भी प्राप्त कर पाया है। पूरे भारत का कोई भी ऐसा यूनिवर्सिटीज नहीं है जहाँ पर विप्लव स्टडी सेंटर का बच्चा पढ़ा हुआ ना हो। ये गारंटी के साथ मैं ये बात करता हूँ। और स्क्रीन पर आप जो इतने सफल स्टूडेंट को देख रहे हैं, ये एक दिन की सफलता नहीं है।
ये लगातार मेहनत की सफलता है, लगातार हार्ड वर्क की सफलता है। आज का दिन मैं उन सारे छात्रों को समर्पित करना चाहता हूँ जिन्होंने लगातार मेरे साथ मिलकर मेहनत किया है, हार्ड वर्क किया है। दोस्तों, सफलता जिसे हम कहते हैं, सुन के बड़ी खुशी मिलती है। या मैं देखता हूँ कि जिन बच्चों को सक्सेस मिल जाता है और दूसरे बच्चे जो सफल नहीं होते हैं, वो लग कहते हैं कि उनके तो भाग्य था वो सफल हो गए, उनके तो तकदीर था वो सफल हो गए। उन्हें ये नहीं पता है कि तकदीर अपने हाथ से लिखा जाता है, भाग्य अपने हाथ से लिखा जाता है। हम सब दासत्व वृत्ति के दासत्व वृत्ति के शिकार हो जाते हैं और ये सोच लेते हैं दास बनकर ही हम सफलता पा सकते हैं, उससे आगे नहीं बन पाते। लेकिन मेरा मानना है मंजिल, रास्ता कठिन जरूर होता है, लेकिन अगर खुद रास्ता बनाओगे तो उस रास्ते पे चलने में आपको नाज होगा, आपको उस रास्ते पर चलने में मजा आएगा। अगर यूँ मैं कहूँ मजा आएगा, हमें भी आता है। हमने भी अपना रास्ता खुद बनाया है, किसी के दासत्व वृत्ति में नहीं गया। और मुझे लगा कि मुझे हार्ड वर्क करना चाहिए। आज मैं जहाँ पर हूँ या मेरे छात्र जहाँ पर हैं, देखना बड़ा आसान होता है। उसके लिए रात दिन का मेहनत होता है, कठिन मेहनत करना होता है, कठिन तपस्या करना होता है, रात रात भर जगना होता है, सोना भूल जाना होता है। तब वो मंजिलें मिलती है, तब वो सफलता मिलती है। तो मैं उन सारे छात्रों को कहना चाहूँगा जो आज भी ये मानकर बैठ चुके हैं कि उनसे रिजल्ट नहीं होगा, या जो ये मानकर बैठ चुके हैं हमारी जिंदगी खत्म हो चुकी है, एक बार बीएससी से जुड़कर देखो, BIPLAV STUDY CENTRE से जुड़कर देखो। पूरे भारत नहीं पूरे विश्व का पहला ये कोचिंग सेंटर है जो रिजल्ट की स्टाम्प पेपर पर लिखित गारंटी देती है। अगर कोई और कोचिंग स्टाम्प पेपर पर लिखित गारंटी देता है तो आप बताना। मैं कभी-कभी भावुक हो जाता हूँ जब उन छात्रों को देखता हूँ, उन बच्चों को देखता हूँ जो एक छोटे गाँव से आता है, जिसे प्रॉपर नेट की भी सुविधाएँ नहीं होती है, प्रॉपर टेक्नोलॉजी की भी सुविधाएँ नहीं होती है, लेकिन कंटिन्यू साल भर मेहनत करके, लगातार मेहनत करके जब उन्हें सफलता मिलती है ना, तो एक गुरु के रूप में सबसे ज़्यादा मुझे खुशी मिलती है। मुझे लगता है कि मैं जीवन में अगर सक्सेस नहीं हुआ तो इन छात्रों के चेहरे पर खुशियाँ लाया, यही मेरे लिए सफलता है। गुरु तो माँ बाप तुल्य होता है, उनका कर्म होता है लगातार अपने कर्म को करते जाना। हो सकता है बहुत सारे जगह पर मैं भी असफल होता हूँ, मुझमें भी बहुत सारी कमियाँ हैं, जैसे आप में। दोस्तों, कोई भी परफेक्ट नहीं होता है जीवन में। मैं कहूँ तो कोई भी हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं है, लेकिन प्रयास जारी रखता है, प्रयास जारी रखता है, और जो प्रयास जारी रखता है सफलता उसी को मिलती है, मंजिल उसी को मिलती है। हर बैच में मैं अपने सारे छात्रों से एक ही बात कहता हूँ, वो मार्क्स ने कहा था, दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ, तुझे खोने को कुछ नहीं है और पाने को सारा संसार है। मैं उन सारे छात्र और छात्राओं को आज फिर कहना चाहूँगा, दोस्तों, तुझे खोने को कुछ नहीं है, पाने को सारा संसार है। जब आप बाहर निकलते हो पढ़ने के लिए, ईमानदारी से बताना क्या लेकर आते हो? जो यूपी से, बिहार से, राजस्थान से, मध्य प्रदेश से, झारखंड से, पश्चिम बंगाल से जो छात्र दिल्ली पढ़ने आते हैं, ईमानदारी से बताओ तुमने क्या लाए हो? एक टीन का डब्बा यानी बक्सा लाए होगे, उसमें थोड़ी सी किताब होगी और दो चार कपड़े हो गए, उसके सिवा क्या लाए हो? और यहाँ आकर के बड़ी सफलता प्राप्त करते हो। मैं उन सारे दोस्तों को जब भी देखता हूँ, सारे हमारे दोस्त अच्छे मुकाम पर है, और आज जो चार बाय छह के कमरे में या आठ बाय छह के कमरे में जीवन गुजार रहे थे, आज वो कम से कम सौ दो सौ गज के फ्लैट में बड़े शानदार रूप से रहते हैं, लाखों का कमाते हैं। इसके पीछे क्या है? कभी सोचना, इसके पीछे उसका हार्ड वर्क है, इसके पीछे उनका कठिन मेहनत है। वो समझता है हमारे सामने जो लक्ष्य है, उन लक्ष्य को जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। जिंदगी की भी यही नियति है। दो प्रकार के लोग होते हैं, भगवान कृष्ण भी गीता में कहते हैं, एक वो होते हैं जो संकल्प तो कर लेते हैं, उस पे चलते नहीं, और जो पाँच बीमारू स्टेट राज्य है, जीके में पढ़ लेना कौन बीमारू स्टेट राज्य है, वो जब एक बार गाँव से निकलते हैं और संकल्प कर लेते हैं तो वो फिर लौट के अपने घर नहीं जाते हैं, जब तक कि उन्हें सफलता ना मिल जाए। रात को रात नहीं, दिन को दिन नहीं समझते हैं, तब उन्हें सफलता मिलती है। ये जो सैकड़ों बच्चे आप देख रहे हो, हज़ारों के तब्दील में आप देख रहे हो, ये एक दिन का मेहनत नहीं है, या मैं कहूँ एक दिन की सफलता नहीं है, लगातार मेहनत का फल है। ऐसे ही नहीं, सैकड़ों बच्चे जिनका तो मैं इंटरव्यू भी नहीं ले पाता हूँ, वो बच्चे वो भी आज सक्सेस है। आप भी सफल हो सकते हो। ज़िंदगी में हार मत मानो। मैं तो यूँ कहता हूँ, अपने पैर पे खुद कुल्हाड़ी मत मारो। कभी ये मत सोचो कि तुम सफल नहीं हो सकते हो। एक अच्छे गुरु के संपर्क में जाओ। गोरखनाथ कहते हैं, गुरु बिन ज्ञान पहला न भैला। और कबीर कहते हैं, गुरु गोविंद दो खरे, काकू लागू पाए, बलिहारी गुरु आपनो गोविंद दियो मिलाए। तो इन बातों को समझिए और बार बार असफल होना छोड़ दीजिए। एक बार मेहनत तो कीजिए, एक बार अपने लक्ष्य की तरफ़ कदम तो बढ़ाइए। जब तक अपने लक्ष्य की तरफ़ कदम नहीं बढ़ाएँगे तो सफलता कैसे मिलेगी? कोई मुझे बताओ, क्या कुआँ आपके पास आता है? या हमें कुआँ के पास, प्यासे को कुएँ के पास जाना पड़ता है? सोच के बताना। ये ज़िंदगी दोस्तों आसान नहीं है, या इस ज़िंदगी को जीना आसान नहीं है, या इस ज़िंदगी में सफलता पाना भी आसान नहीं है। इस ज़िंदगी में कठिन मेहनत करना, हार्ड वर्क करना, सही दिशा में मेहनत करना, ये ज़रूरी है। और मैं ये सीखा है और मैं उन छात्रों को भी सिखाता हूँ, खोने को कुछ नहीं है और पाने को सारा संसार है। ये ध्यान रखना, भूलना नहीं। तुम सारे संसार पर विजय प्राप्त कर सकते हो। क्या खोगे? या हम दिल्ली आए, हमने क्या खोया? या कोई भी स्टूडेंट पढ़ाई में क्या खो सकता है? लेकिन पूरे ज़िंदगी को प्राप्त कर सकता है, वो खुशियाँ को प्राप्त कर सकता है, वो सफलता को प्राप्त कर सकता है। लेकिन इन सफलता के बीच फिर मैं कहता हूँ, हार्ड वर्क की ज़रूरत होती है, कठिन मेहनत की ज़रूरत होती है। जो कठिन मेहनत करता है, हंसना बड़ा आसान होता है। किसी के ज़िंदगी पर, किसी के असफल छात्रों पर, या कह देना तेरे नसीब में ही नहीं है, तेरे भाग्य में ही नहीं है, तुमसे कुछ नहीं होगा, ये कहना बड़ा आसान होता है। मैं तो उन छात्रों को भी जानता हूँ जिन्हें साहित्य की बिल्कुल समझ नहीं होती, फिर भी आज सक्सेस है। मैं उन छात्रों को भी जानता हूँ जिसे लगता था कि उसके जीवन में कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन आज फिर भी वो सक्सेस है। आखिर कैसे सक्सेस है, किस प्रकार सक्सेस है, सफलता का पैमाना क्या है, इन सबको जानना बहुत जरूरी होता है। मैं मैं उन सारे पुराने छात्रों को दिल से प्यार करता हूँ, चाहे वो उनसे बात कर पाऊँ या ना कर पाऊँ, लेकिन जब भी उनके बारे में सोचता हूँ, उनके वो कठिन मेहनत याद आते हैं, उनके वो ठंड में पड़े हुए, गर्मी में पड़े हुए वो दिन याद आते हैं, जब रात रात भर मेहनत करते थे, वो दिन दिन भर मेहनत करते थे एक सफलता के लिए। आज उनके चेहरे पर जो खुशी है, उसी मेहनत की खुशी है। एक गुरु तो रास्ते बताने वाले होते हैं, चलना तो उन छात्र को ही होता है। वो छात्र चलते हैं और जीवन में सक्सेस करते हैं, और आप भी सफलता पा सकते हो। सफलता कोई बड़ी चीज नहीं है। जो मैंने देखा है, जब भी मैं दिल की बात करता हूँ तो यही बताता हूँ, जो मैं महसूस करता हूँ, जो मैंने महसूस किया, जो मैंने फील किया, उसी की चर्चा करता हूँ। और आप भी कर सकते हो। एक बार मैं ये नहीं कहता हूँ कि आप मेरे पास पढ़ो, बिल्कुल मत पढ़ो, एक बार बस क्लास लेकर देखो, आपकी जिंदगी बिल्कुल बदल जाएगी, आपकी सोच बदल जाएगी, आपके पढ़ने का तरीका बदल जाएगा। आप आज तक जो साहित्य को आपने लेखकों को रटा है, साहित्य के मूल भाव को रटा है, पिछले तीन चार साल, तीन चार सौ सालों में जो साहित्य की इतिहास लेखन की परंपरा आई है और जिन्होंने साहित्य लिखा है, उन्होंने छात्र को रटंतु बना दिया है। एनटीए हो या अदर एग्जाम हो, बच्चों को रटंतु बना दिया। मैं ये नहीं कहता हूं आप रटंतु बनिए, आप महसूस कीजिए, जो भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं उनको फील कीजिए, महसूस कीजिए, उनके साथ जीना शुरू कर दीजिए, उनके साथ दोस्ती कीजिए, उनके साथ अपनत्व लाइए, अपनापन का फीलिंग लाइए।
फिर पढ़ाई पढ़ाई नहीं रह जाएगा। उनके साथ खेलना शुरू कर देंगे। एक बच्चे दूसरे बच्चे के साथ खेलते हैं, बड़ा मजा आता है। आप भी अपने दोस्तों के साथ क्रिकेट खेले होंगे, फुटबॉल खेले होंगे, टेनिस खेले होंगे, खो खो खेले होंगे, कबड्डी खेले होंगे, बड़ा मजा आता होगा। उसी तरह आप पढ़ाई के साथ भी खेलिए, उनको रटिए मत, उनको महसूस कीजिए, उनके फीलिंग को महसूस कीजिए। जैसे अपने पहले प्यार के फीलिंग को महसूस करते हैं, वैसे ही महसूस करना शुरू कीजिए। फिर देखिए आपका रिजल्ट होता है या नहीं, जरूर होगा। बस एक बात और कहना चाहूँगा आज मैं, हमारा नया बैच साहित्य का फिर से शुरू हो रहा है और वो भी सोमवार मंगलवार से, इसी सप्ताह, अगले सप्ताह से शुरू हो रहा है। एक बार अगर बार-बार असफल हो रहे हो, बार-बार आपको समझ नहीं आ रहा है साहित्य में किस तरह पढ़ा जाए, चाहे आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो, चाहे टीजीटी का दे रहे हो, पीजीटी का दे रहे हो, चाहे नवोदय का दे रहे हो, चाहे केवीएस का दे रहे हो, चाहे डीएसएसबी का दे रहे हो, चाहे यूपी का दे रहे हो, चाहे बिहार का दे रहे हो, चाहे राजस्थान का दे रहे हो, चाहे झारखंड का दे रहे हो, चाहे मध्य प्रदेश का दे रहे हो, एक बार फ्री क्लास लेकर देखो। यहाँ पूरे भारत का, पूरे वर्ल्ड का एक कोचिंग सेंटर है जो फूटी कौड़ी भी नहीं लेती है, बिल्कुल फ्री डेमो क्लास देती है, वो भी मन भर, जब तक आपका मन न भर जाए क्लास लो। इससे ज्यादा क्या कह सकता हूं। लेकिन जीवन में असफल मत हो, अपने पैर पे कुल्हाड़ी खुद मत मारो, इतना ही कहना चाहूंगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।